हेलो एवरिवन यू तो आपने टमाटरों से बना हुआ पीज़ा सॉस और पास्ता सॉस बहुत यूज़ करा होगा मार्केट से पिलाए होंगे खुद भी बनाया होगा लेकिन आज हम यहां बनाएंगे इटालियन मैरे नरा सॉस यह भी पीज़ा और पास्ता में यूज़ करा टमाटर पक गए हैं इसका छिलका क्योंकि फट गया है और प्रिक करके देखने पर बहुत ज्यादा इसली देखिए इसके अंदर टूथपिक जा रही है पानी निकाल कर टमाटरों को ठंडा होने के लिए रखते हैं अब एक पैन में कोल्ड प्रेस ओयल लेंगे वैसे तो च्हार हुरा हुने तक उन्नकों भूने के वह ठोड़ा से डालेंगे टोमैट्व सॉस जिब कुछ इस तरीके का हो जाएगा दबिसंपे डाल देंगे च्खिले हुए टमाटर तमाटर यहं सापुटा तमाटरों को मेस मेय से मैश कर देंगे टो मैश करने के बाद मै इसमिर काश्मीरी लाल मिर्च क्यूंकि मेरे टमाटर बहुत जादा रड नहीं थे तो सोस को अच्छा सा कलर देले के लिए इसमे डाली काश्मीरी लाल मिर्च नमक ह्यादा तोड़ी चीनी ओरिगeENो और पीसी हुई काले मिर्च फ्लेम को लो रखेंगे और oil छोड़ने तक इसको पकाएंगे ठंडा होने पर इसमें डालेंगे ताजी बेसे leaves अगर आपके पास ताजी नहीं हैं तो आप market से dry भी लेकर डाल सकते हैं gas on करके इसको बस हम थोड़ी देर और पकाएंगे अब देखिए इसका color कितना अच्छा हो गया है इसने oil भी अच्छे से छोड़ दिया है gas को अब हम बंद कर देंगे इसको ठंडा करेंगे और ठंडा करने के बाद देखिए कितना जादा ये colorful कितना tempting लग रहा है मैं तो इसको bread से check कर रही हूँ आप इसको बना कर एक बार मेरेकैन से जरूर खाईएगा औरमिरी guarantee है कि आपको यह जरूर पसंद आएगा इसको बनाने में कोई बहुत जादा पैसे नहीं लगने कोई बहुत जादा मेहनत नहींत नहीं करने